दोस्तों जब भी हम किसी को कॉल करते हैं, ये देखिए मैं इस नंबर पे कॉल करने वाला हूँ और देखिए यहाँ पे कॉल पिक हो गया। लेकिन अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखेंगे तो छोटा सा आपको एक ग्रीन डॉट देखने को मिलेगा। और अगर मैं नोटिफिकेशन को नीचे करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं एक माइक का आइकन है। और जब मैं इस माइक वाले आइकन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं कि दो ऑप्शन आ गया, Being used by phone call और बीइंग यूजेड बाय कॉल। तो अगर आप सभी के पास भी इस तरीके के ऑप्शन आ रहे हैं और आप सभी डर जा रहे हो कि ये हो क्या रहा है, तो आज के वीडियो में मैं आप सभी को यही चीज़ बताऊंगा कि ये है क्या और इसे बंद कैसे कर सकते हैं और जब अगर हम बंद कर देंगे तो क्या होगा। तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपने अभी तक लाइक नहीं किया होगा तो। ये चीज़ आपको सिर्फ यहीं पे नहीं, अगर आप कहीं पे भी इसका इस्तेमाल करोगे, मान लो कि यहाँ पे मैं गूगल का माइक इस्तेमाल कर रहा हूँ तो भी यहाँ पे देखिए ऊपर में एक ग्रीन डॉट आ चुका है। और अगर मैं स्वाइप डाउन करूँगा तो देख सकते हैं कि यहाँ पे माइक का आइकन आ गया। और अगर मैं इस माइक वाले ऑप्शन पे क्लिक करूँगा तो यहाँ पे देख सकते हैं कि लिख दिया बीइंग यूजेड बाय गूगल। ठीक है दोस्तों, इस तरीके से आप सभी के मोबाइल फ़ोन में भी आता होगा। और अगर मैं व्हाट्सएप में माइक का इस्तेमाल करूंगा, कैमरा का इस्तेमाल करूंगा, तो वहां पे भी आप सभी को लिखा हुआ आ जाएगा कि बीइंग यूजेड बाय व्हाट्सअप। तो ये देखिए मैंने कैमरा ओपन कर दिया, यहाँ पे देखिए कैमरा का आइकन खुल चुका है और यहाँ पे देखिए कैमरा का आइकन भी आ चुका है। तो अगर मैं यहाँ पे इस पर क्लिक करूँगा तो देखिए यहाँ पे लिख रहा है बीइंग यूजेड बाय व्हाट्सअप। इन सभी प्रॉब्लम का फेस आप भी कर रहे होंगे। तो आज के वीडियो के अंदर मैं बताऊंगा कि ये है क्या, इससे होता क्या है और क्या हम इसे बंद कर सकते हैं। तो सब कुछ मैं आपको बताऊंगा इसी वीडियो के अंदर। तो वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया है तो जल्दी से लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और हम इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए दोस्तों, ये आप सभी को तब बताता है जब आप सभी अपने फ़ोन के अंदर माइक्रोफोन इस्तेमाल करेंगे या फिर कैमरा इस्तेमाल करेंगे। मान लो कि अगर आप किसी को कॉल कर रहे हो तो वहाँ पर आपका माइक इस्तेमाल हो रहा है, तो जब माइक इस्तेमाल होता है तो ये आपको बताता है ऊपर में यहाँ पे ग्रीन डॉट करके। जब आपका माइक इस्तेमाल होता है तो ऊपर में यहाँ पे ये ग्रीन डॉट बताता है और आपको ये बताता है कि अभी आपका माइक इस्तेमाल हो रहा है। और जब यहाँ पे आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पे ये भी बताएगा कि किस एप्लीकेशन के द्वारा ये इस्तेमाल हो रहा है। ठीक है, तो उम्मीद है कि आप सभी समझ चुके होंगे। और ये आप सभी को कॉल करते समय, व्हाट्सएप में वॉइस यूज करते समय, कैमरा इस्तेमाल करते समय, सब जगह पे आपको ये देखने को मिलेगा। तो अब बात आती है कि हम इसे कैसे बंद कर सकते हैं। तो इसे बंद करने के लिए आप सभी को यहाँ पे नोटिफिकेशन को नीचे करना होगा, इस तरीके से स्वाइप करना होगा। और देखिए यहाँ पे आपको दो ऑप्शन देखने को मिल रहा होगा, कैमरा एक्सेस और माइक एक्सेस। तो यहाँ पे माइक्रोफोन एक्सेस को अगर मैं बंद कर देता हूँ और यहाँ पे एक ऑप्शन है ब्लॉक का, अगर मैं इसे ब्लॉक कर देता हूँ तो अब जो है कि मेरा यहाँ पे वो अब नहीं लिख के आएगा। अगर मैं यहाँ पे फिर से, चलो मैं आपको स्क्रीन रिकॉर्डिंग करके दिखाता हूँ। ये देखिए, देखिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग मैंने स्टार्ट कर दिया तो स्क्रीन रिकॉर्डिंग में यहाँ पे देखिए अभी माइक का ऑप्शन नहीं आ रहा है। ठीक है, देखिए स्क्रीन रिकॉर्डिंग मैंने चालू कर दिया, माइक का ऑप्शन नहीं आ रहा है। और अगर मैं यहाँ पे माइक का एक्सेस ऑन कर देता हूँ तो अब देखिए कि यहाँ पे माइक का आइकन जो है वो आ चुका है, है ना।
आ गया ना। और अगर मैं यहाँ पे माइक का एक्सेस बंद कर देता हूँ और यहाँ पे नीचे में अगर ब्लॉक कर देता हूँ तो देखिएगा कि अब जो है माइक का एक्सेस वो ख़त्म हो चुका है। इसी तरीके से अगर हम यहाँ पे कैमरे का भी एक्सेस अगर बंद कर देते हैं, ये देखिए कैमरा का एक्सेस है, इसको अगर हम बंद कर देते हैं और नीचे यहाँ पे ब्लॉक हम कर देते हैं तो यहाँ पे अगर हम कैमरा ओपन करेंगे तो देखिएगा कि अब हमारा जो है वो कैमरा का एक्सेस नहीं आ रहा है, ठीक है। लेकिन दोस्तों अगर आप इन दोनों ऑप्शन को बंद कर दोगे, जैसे कि देखिए यहाँ पे हमने इन दोनों ऑप्शन को बंद कर दिया, देखिए दोस्तों हमने यहाँ पे माइक्रोफोन एक्सेस और कैमरा एक्सेस दोनों को बंद कर दिया है, तो अब हमें जो दिक्कत का सामना करना पड़ेगा वो भी तो आप जान लो। आप सिर्फ यहाँ पे हटाने के चक्कर में बजे हुए हो, लेकिन अगर आप इन दोनों एक्सेस को बंद कर दोगे तो आपका फ़ोन फ़ोन नहीं रहेगा, वो डब्बा बन जाएगा। क्योंकि अगर आप माइक का एक्सेस नहीं दोगे तो आप किसी से फ़ोन पर बात भी नहीं कर पाओगे। ये देखो अगर मैं किसी को कॉल करता हूँ तो यहाँ पर हमारा जो कॉल है वो लगेगा ही नहीं। यहाँ पर लगेगा भी तो आपको यहाँ पर इस तरीके से एक ऑप्शन आ जाएगा कि हमें माइक्रोफोन का एक्सेस दीजिए, तब हम आपको ये बात करा पाएंगे। तो यहाँ पे जब तक आप टर्न ऑन नहीं करोगे तब तक आप सामने वाले बंदे से बात नहीं करोगे। तो यहाँ पे देखिए टर्न ऑन मैंने किया तो अब जो है मेरा वो ग्रीन आइकन फिर से आ चुका है और यहाँ पे हमें फिर से वो चीज़ देखने को मिल रहा है। देख रहे हैं ना, हमें फिर से वो चीज़ देखने को मिल रहा है। तो आपको ये एक्सेस देना ही होगा। मान लो कि अगर आप कैमरा का एक्सेस बंद कर दिए हो, ठीक है, आपने कैमरा का एक्सेस बंद कर दिया है तो अब आप कैमरा इस्तेमाल नहीं कर पाओगे। देखो कैमरा भी इस्तेमाल आप नहीं कर पाओगे। यहाँ पे कैमरा का एक्सेस जब तक आप इसे अलाउ नहीं करोगे तब तक आपका कैमरा खुलेगा ही नहीं। तो ये देखिए हमने टर्न ऑन किया, अब हमारा कैमरा खुल चुका है। तो दोस्तों ये भी समस्या आपको देखने को मिलेगा जब आप अपने कैमरे और माइक का एक्सेस यहाँ पे इसको दे बंद कर दोगे तब। तो उम्मीद है कि आप सभी समझ चुके होंगे कि कैसे इसे हटाना है, कैसे बंद करना है, और साथ ही आप इसे ये भी समझ चुके होंगे कि इसे बंद करने से और चालू करने से क्या फ़ायदा और नुकसान होता है। उम्मीद है कि आप इस वीडियो के माध्यम से सब कुछ आसानी से समझ चुके होंगे और हम मिलते हैं फिर आपसे अगले वीडियो में। तब तक के लिए आप इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा और धन्यवाद।